नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। 20 अप्रैल 1972 को ममता कुलकर्णी का जन्म मुंबई के मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। एक दिन ममता की मां ने अखबार में एक एड देखा जिसमें लिखा था कि मॉडलिंग एजेंसी को नए चेहरों की तलाश है। उस समय ममता स्कूल में थी। जैसे ही ममता घर आई तो मां ने पूछा, क्या तुम मॉडलिंग करना चाहती हो? ममता का जवाब सोच पाने के लिहाज से काफी छोटी थी, तो उन्होंने कहा, देखते हैं। आगे तुरंत मां ने कहा, ठीक है, शाम को तैयार रहना, हम एक एड एजेंसी के पास जा रहे हैं। ममता उस एजेंसी में पहुंची और उन्हें लगातार मॉडलिंग के ऑफर मिलने लगे। मॉडलिंग करने के बाद ममता को साउथ फिल्मों में काम मिलने लगा। उन्नीस सौ बानवे में ममता कुलकर्णी फिल्म प्रेम शिकारम में नजर आई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। साउथ में ममता की फैन फॉलोइंग ऐसी बढ़ गई थी कि उनके चाहने वालों ने उनके लिए हैदराबाद में एक मंदिर बनवा दिया। फिल्म रिलीज के बाद ममता को साउथ से कई फैन मेल आते थे। जैसे ही उन्हें इसकी जानकारी मिली तो उन्होंने कहा था, मैं कभी इसकी उम्मीद नहीं की थी। अगर कभी नेलोर से गुजरी तो जरूर उस मंदिर जाऊंगी। लहरें रेट्रो को दिए एक इंटरव्यू में ममता इस बात को कंफर्म कर चुकी है। उन्नीस सौ तिरानवे में आई स्टार डस्ट मैगजीन के कवर पेज के लिए ममता ने टॉपलेस फोटोशूट करवाया था। मैगजीन सामने आते ही ममता विवादों से घिर गई थी। इसके लिए ममता ने काफी मांग, माफी मांगी और सफाई दी। लहरें रेट्रो को दिए एक पुराने वीडियो में ममता ने कहा था, मैं जानती हूँ मुझसे गलती हुई है, लोग मुझे बहुत सीधा साधा समझते हैं। जब भी मेरे पास फैन लेटर्स आते हैं तो इसकी शुरुआत आदरणीय ममता कुलकर्णी के साथ होती है। ऐसे में मेरी टॉपलेस तस्वीर आने से मेरे फैंस को धक्का लगा है। मुझे नहीं पता था कि इसका रिजल्ट ऐसा होगा। लोगों को ज़्यादा ताज्जुब इसलिए हुआ क्योंकि मेरी इमेज अलग थी। लोग मुझे देवी की तरह पूछते थे। कहा जाता है उस समय बीस रुपए की ये मैगजीन सौ सौ रुपए में बेची जा रही थी। सफाई देते हुए ममता ने कहा, अपना बचाव किया, वही कुछ दूसरी एक्ट्रेस के नाम भी लिए, जिससे उनके बयान फिर सुर्खियों में आया। उन्होंने कहा, पूजा बेदी या कोई दूसरी एक्ट्रेस ऐसा करती तो लोग कहते कि ये कोई नई बात नहीं है, उनका रोज का काम है। लेकिन जब ममता कुलकर्णी ने किया तो लोगों को धक्का लगा। यही अगर भाग्यश्री भी करती तो लोगों को उतना ही धक्का लगता। फिर घातक के गाने मारा रे ममता की स्पेशल अपीयरेंस थी।
इस फिल्म को राजकुमार संतोषी ने डायरेक्टर किया था। जब राजकुमार ने 1999 की फिल्म चाइना गेट बनाने का फैसला किया तो उन्हें ममता को ही साइन कर लिया। राजकुमार कास्टिंग से खुश नहीं थे और हीरोइन बदलने पर विचार कर रहे थे। जैसे ही राजकुमार ने उन्हें फिल्म से निकाला तो उन्हें लगातार अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन से धमकी भरे कॉल आने लगे। छोटा राजन की धमकियां मिलने के बाद राजकुमार ने ममता को ही फिल्म में रखा। फिल्म रिलीज हुई, बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप हो गई। इस फिल्म को छम्मा छम्मा गाने के लिए पहचाना गया, जिससे उर्मिला मातोंडकर को काफी पॉपुलैरिटी मिली थी। वहीं ममता लीड हीरोइन होकर भी तारीफें हासिल नहीं कर सकी। फिल्म फ्लॉप होने के बाद ममता कुलकर्णी ने एक इंटरव्यू के दौरान खुलासा किया था कि फिल्म की शूटिंग के दौरान राजकुमार संतोषी ने कॉम्प्रोमाइज करने के लिए कहा था। ममता के इनकार के बाद राजकुमार ने बदला लेने के लिए उसके ज्यादातर सीन फिल्म से हटा दिए। ममता का आरोप ये भी था कि राजकुमार के कहने पर उन्हें कई फिल्मों से निकाल दिया गया। एक समय में ममता कुलकर्णी और छोटा राजन के अफेयर के किस्से सुर्खियों में थे। दोनों ने ही कभी इस रिश्ते को सार्वजनिक नहीं किया, लेकिन जिस तरह छोटा राजन अपनी धमकियों से ममता को फिल्में दिलवाया करता था, उससे ये साफ जाहिर था कि दोनों के बीच कुछ था। जब जांच एजेंसियों से बचने के लिए छोटा राजन को देश छोड़कर भागना पड़ा तो दोनों में दूरियां बढ़ गई। छोटा राजन की गैर मौजूदगी में विक्की गोस्वामी ने उनका काम संभाला। ऐसे में ममता और विक्की गोस्वामी का नाम जुड़ने लगा। छोटा राजन के जाने के बाद ममता को फिल्में मिलना लगभग बंद हो गई। 2002 की फिल्म कभी हम कभी तुम के बाद ममता कुलकर्णी अचानक फिल्मों से दूर हो गई। फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने के बाद ममता विक्की गोस्वामी के साथ दुबई और केन्या में जाकर रहने लगी। फिर अचानक 2013 में ममता की एक तस्वीर सामने आई, जो उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट की। तस्वीर में ममता साध्वी के अवतार में नजर आ रही थी। इसी साल ममता कुलकर्णी ने book autobiography of a yogini launch की। इस तस्वीर और बुक से ममता फिर सुर्खियों में आ गई। एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, मैंने विक्की से शादी नहीं की है, मैं उस वक्त किसी की पत्नी नहीं हूँ। कुछ लोग काम के लिए पैदा होते हैं और कुछ ईश्वर के लिए। मैं ईश्वर के लिए पैदा हुई हूँ। ममता पूरी तरह से साध्वी बन गई थी। 2016 में ममता कुलकर्णी और उनके रूमर्ड पति विक्की गोस्वामी का नाम 2000 करोड़ के ड्रग रैकेट में सामने आया था। आरोप था कि दोनों केन्या में एक बड़ा ड्रग रैकेट चला रहे हैं। नाम आने के बाद दोनों की तलाश शुरू हुई, लेकिन दोनों ही नहीं मिले।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।